Hello friends, welcome to study valley. अगर आप KVS के लिए PREPARATION कर रहे हैं जो कि जिसका वैकेंसी अप्रैल में आने वाला है, और आप अपने मॉक टेस्ट में अपने टेस्ट सीरीज में जो स्कोर आप बन रहा है उसको लेके अगर आप कंफ्यूजन में हैं कि कैसे सिलेक्शन ले, कौन सा strategy अपना स्कोर इम्प्रूव के लिए और कितना स्कोर पे हम खुद को सेफ माने, अगर आप नर्वसनेस से गुजर रहे हैं इस स्कोर को देख के अपने, तो इस वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा। चाहे आप किसी भी पोस्ट के लिए PREPARATION कर रहे हैं, ये वीडियो जो है आपको एक कंक्रीट आइडिया देगा टारगेट सेट करने के लिए। ठीक है, तो चलिए वीडियो को डिटेल में शुरू करते हैं। इस वीडियो में हम जो है कॉन्सेप्ट को समझने के लिए, टारगेट सेट करने का जो कॉन्सेप्ट है उसको समझने के लिए हम जो है पीआरटी का स्कोर को एनालिसिस करेंगे। लेकिन यही कॉन्सेप्ट जो है हर एक पोस्ट के लिए एप्लीकेबल होगा, आप उस हिसाब से अपना जो है टारगेट सेट कीजिएगा। ठीक है, पीआरटी कैटेगरी में जो है बहुत सारे कैटेगरी का कट ऑफ गया है, लेकिन हम हमेशा जब PREPARATION के स्टेज में होते हैं तो हमको सिर्फ यूआर कैटेगरी का जो स्कोर होता है उसको लेके टारगेट सेट करना होता है, PREPARATION करना होता है, खुद को कंपेयर करना होता है। क्योंकि यूआर कैटेगरी का देखा गया है कि लगभग यूआर कैटेगरी का जो स्कोर है बहुत ज़्यादा हाई जाता है। अगर आप PREPARATION के स्टेज में हैं और आप अपना अगर टारगेट सेट करते हैं यूआर के लेवल पे, तो जब आपका जॉब का एग्ज़ाम होगा उसमें अगर यूआर में आप नहीं भी जा पाए तो अपने कैटेगरी में आप जो है कट ऑफ ज़रूर क्लियर कर लेंगे। ठीक है, यहाँ पे जो स्कोर दिखाया गया है पीआरटी का, ये रिटन और इंटरव्यू का जो वेटेज है 85 और 15 का, उस रेशियो को मेंटेन करने के बाद इतना स्कोर बनता है। और जिस भी कैंडिडेट का रिटन इंटरव्यू को मिला के इतना स्कोर बना है, उस कैंडिडेट का जो है यूआर कैटेगरी में सिलेक्शन हो गया है, या फिर इससे ऊपर भी जितने कैंडिडेट हैं सबका सिलेक्शन हो गया है। यहाँ पे समझने वाली बात क्या है, उस पीडीएफ में हम चलेंगे अभी, जिस पीडीएफ में जो है फाइनल मेरिट लिस्ट बनाया गया है, उनका जो रिटन का स्कोर, इंटरव्यू का स्कोर सब कुछ दिया गया है। हम उसमें डिटेल में इसको एनालिसिस करेंगे। तो फ्रेंड्स, ये रहा उस पीडीएफ जहाँ पे हम डिस्कस करेंगे अभी डिटेल में कि रिटन और इंटरव्यू का स्कोर जो है कैसे, हर एक स्कोर आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। और कभी-कभी रिटन में ज़्यादा स्कोर करके भी जॉब नहीं लगता और कभी-कभी इंटरव्यू में जो है ज़्यादा स्कोर करके भी जॉब नहीं लगता। सब कुछ डिटेल में देखेंगे। सबसे पहली बात जो है, यहाँ पे जो टॉपर रहे थे उस साल का, जो पिछले बार का वैकेंसी का, उनका नाम है श्रेयाश्री। इनका जो है रिटन का स्कोर 122 था और इनका जो इंटरव्यू का स्कोर था वो था 58। मैं इसको थोड़ा जूम कर लेता हूँ, इसको आपको देखने में आसानी होगी।
यहाँ पे आप क्लियर देख सकते हैं, इनका नाम श्रेयाश्री है, इनका रिटर्न का स्कोर 122 और इनका जो है इंटरव्यू का जो स्कोर बना था वो था 58। इनका जो है रिटर्न और इंटरव्यू दोनों बहुत ही शानदार गया है और बहुत सारे एवरेज लेवल के कैंडिडेट जो कि खुद को लो लेवल का या फिर एवरेज लेवल का मानते हैं खुद को, उनको जो है यहाँ पे नर्वसनेस आ गया होगा, क्योंकि हम, हमारा तो जो रिटर्न में इतना अच्छा स्कोर नहीं बनता है और हम जो है इतना कॉन्फिडेंट भी नहीं है कि इंटरव्यू में भी इतना अच्छा स्कोर कर पाए। लेकिन इतना बड़ा टारगेट आप चाहे तो सेट कर सकते हैं टॉप करने के लिए, लेकिन जॉब लेने के लिए आपको इतना बड़ा टारगेट सेट करने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो किस लेवल का टारगेट आपको सेट करना चाहिए हम देखेंगे। वहाँ पे देखे थे कि हमने पीआरटी का जो कैंडिडेट, लास्ट कैंडिडेट जिसका स्कोर था 68.60, तो उसका जो है फाइनल सिलेक्शन हुआ है। ठीक है, जितने भी कैंडिडेट का 68.60 से नीचे का स्कोर रहा है उसका जो है सिलेक्शन नहीं हुआ है। तो हम जो है लास्ट कैंडिडेट को देखेंगे जिसने 68.60 का स्कोर किया है और उसने किस तरह इस स्कोर के तरफ पहुंचा है, उसने क्या किया था, कितना स्कोर किया था रिटर्न में, कितना स्कोर किया था इंटरव्यू में, और उसने जो है 68.60 का जो कट ऑफ है उसको टच किया। उसको आज हम इस वीडियो में डिटेल में पूरा देखेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो लास्ट कैंडिडेट जिनका स्कोर 68.60 है उनका नाम है मोहित शर्मा। यहाँ पे 68.60 इस कैंडिडेट के नीचे जितने भी कैंडिडेट हैं उन उनका जो है स्कोर 68.60 से नीचे है, यानी कि उनका यूआर कैटेगरी में सिलेक्शन नहीं हुआ है। ठीक है, और इनका नाम मोहित शर्मा है, यही वो लास्ट कैंडिडेट हैं जिसने 68.60 का स्कोर किया है और वो लास्ट सिलेक्शन सिलेक्टेड कैंडिडेट हैं KVS में यूआर कैटेगरी में पिछले साल का। ठीक है, इनका जो रिटर्न का स्कोर था वो था 99 मार्क्स, इंटरव्यू का स्कोर था 50 मार्क्स। और अगर आपका स्कोर 45 से एबव आता है इंटरव्यू में तो उसको एक ठीक ठाक मार्क्स माना जाता है, कितना भी आए 45 से एबव, और आपका इंटरव्यू अच्छा गया है बोल के माना जा सकता है। ठीक है, तो मोहित शर्मा ने जो है स्कोर किया है रिटर्न में 99 और इंटरव्यू में जो है उन्होंने 50 का स्कोर किया है। लेकिन अभी मैं आपको देखा दिखा दूं यहाँ पे कि बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट हैं जिनका कि मोहित शर्मा के नीचे लिस्ट के नीचे नाम है, लेकिन उनका जो है फाइनल सिलेक्शन नहीं हो पाया है यूआर कैटेगरी में। क्योंकि देखिए यहाँ पे मोहित शर्मा का जो रिटर्न स्कोर है 99 है, नीचे उसका ठीक नीचे ही आप देख सकते हैं 110 106, 102 का रिटर्न का स्कोर किए हैं वो लोग, लेकिन उनका इंटरव्यू देखेंगे तो यहाँ पे बहुत ही ख़राब स्कोर किया है उन्होंने इंटरव्यू में, जिनका स्कोर 25 ऐसा स्कोर रहा है, 25, 59 इस तरह का। एक कैंडिडेट का तो 95 रिटर्न में रहा और इंटरव्यू में 59 का स्कोर रहा। इंटरव्यू बहुत ही शानदार गया उनका, लेकिन फिर भी जो है उनका score finally cut off list में नहीं आ पाया, ठीक है। और एक कैंडिडेट को मैं आपको दिखा देता हूँ जिनका रिटर्न में इतना अच्छा स्कोर गया, 110 का स्कोर, लेकिन उन्होंने जो है इंटरव्यू में इतना ख़राब स्कोर किया। और मैं उस कैंडिडेट की जो है वो जो कैंडिडेट है उसके इंटरव्यू का जो स्कोर ख़राब हुआ है उनका, उसके लिए कैंडिडेट का कोई ज़िम्मेदारी मैं नहीं मानता, उसको ज़िम्मेदार मैं नहीं मानता, क्योंकि आपका जो इम्प्रेशन है, इम्प्रेशन लेवल इंटरव्यू में कैसा जाएगा ये आप कितना भी पहले से डिसाइड कर ले, कितना भी प्रिपरेशन कर ले, मेरा खुद का जो एक्सपीरियंस है, आप इंटरव्यू में आपका कितना अच्छा स्कोर बनेगा आपका डिसाइड के हिसाब से नहीं होगा। आप जितना भी पहले से डिसाइड किए हैं उस हिसाब से होगा, इसका कोई गारंटी नहीं है, क्योंकि वहाँ पे इम्प्रेशन पे ज़्यादा फोकस रहता है। आप कितना भी कुछ प्रिपरेशन कर ले, हाँ प्रिपरेशन ज़रूरी है इंटरव्यू के लिए, लेकिन आपका जो इम्प्रेशन लेवल के हिसाब से जो है आपका स्कोर फाइनली बनता है इंटरव्यू में। लेकिन रिटर्न में जो है आपका पूरा का पूरा जो स्कोर बनता है आपके प्रिपरेशन के बेसिस पे जो है आपका रिटर्न का स्कोर बनता है, ठीक है। और इंटरव्यू में जो है आप प्रिपरेशन के हिसाब से बनता है, लेकिन वहाँ पे जो है आपका इम्प्रेशन भी बहुत ज़्यादा मैटर करता है। आपका फेस वैल्यू, आपका जो है कम्युनिकेशन स्किल, आपका जो है प्रेजेंटेशन स्किल, ये सब जो है वहाँ पे बहुत ज़्यादा मैटर करता है। लेकिन आप जो है अपना पकड़ बना सकते हैं रिटर्न एग्ज़ाम में। जितना अच्छा स्कोर आप रिटर्न में करेंगे उतना अच्छा आपको छूट मिलेगी कि आप, आपका जो इंटरव्यू अगर थोड़ा बहुत ख़राब भी जाए तो फाइनली जो है आपका सिलेक्शन बन जाएगा, ठीक है। नीचे और भी बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट हैं जिनका स्कोर मोहित शर्मा से ज़्यादा है रिटर्न में, इंटरव्यू में कम होने के कारण उनका जो है फाइनल सिलेक्शन नहीं हुआ। कुछ कैंडिडेट्स तो ऐसे हैं जिनका इंटरव्यू में बहुत शानदार स्कोर गया, लेकिन उनका जो है रिटर्न में जो है स्कोर बहुत ख़राब होने के कारण उनका जो है सिलेक्शन नहीं हो पाया। तो रिटर्न और इंटरव्यू दोनों का बहुत ज़्यादा रोल है आपका फाइनल सिलेक्शन में। लेकिन फाइनली मैं आपको सजेस्ट क्या करना चाहूँगा, आप अभी से जो है रिटर्न में फोकस करते रहिए।
इंटरव्यू का जो है कुछ भी आपके हाथ में नहीं है, आप कितना भी प्रिपरेशन कर ले, वहाँ पे जाके आपको आपके इम्प्रेशन के हिसाब से जो है फाइनल स्कोर मिलेगा। रिटर्न के लिए आप अपना प्रिपरेशन अच्छा करिए। टारगेट हमेशा जो है 115 का लेके चलिए, ठीक है, 115 या फिर 117 का जो है स्कोर आप टारगेट लेके चलिए। और अगर अभी आपका स्कोर मान रहा हूँ बहुत सारे कैंडिडेट्स का जो है 80, 85 और 90 के बीच में बहुत सारे कैंडिडेट्स का जो स्कोर अभी रह रहा होगा, उनको जो है अभी से नर्वस होने की कोई ज़रूरत नहीं है। आपके हाथ में जो है अप्रैल में अगर वैकेंसी आता है तो मान के चलिए इससे सिर्फ दो महीने में अगर आपका एग्ज़ाम होता है, दो से तीन महीने में, तो जो है अप्रैल में अगर वैकेंसी आएगा तो जून तक अगर आपका एग्ज़ाम होता भी है तो अभी आपके हाथ में जो है चार से पाँच महीने का जो टाइम है अभी आपके पास। प्रिपरेशन को अच्छा कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा मॉक्स लगाइए और आप बार बार कोशिश कीजिए कि जो है 117, 120 के करीब जो स्कोर है रिटर्न में, इतना, इतने का जो, इतने स्कोर के पास पहुंचने की कोशिश कीजिए। हालांकि आपका अगर नहीं भी बनता है तो ये आपको सोचने की कोई ज़रूरत नहीं कि मेरा सिलेक्शन नहीं होगा, हो सकता है कि आपका इंटरव्यू अच्छा चला जाए, ठीक है। रिटर्न में फोकस कीजिए और अपना स्कोर इम्प्रूव करने का जो एक तरीका है, बहुत ज़्यादा अच्छा तरीका वो है आपका जो है ज़्यादा से ज़्यादा मॉक्स लगाने का, ठीक है। आप कितना भी पढ़ लीजिए, आपको अगर क्वेश्चन को हैंडल करना नहीं आता, एक लिमिटेड टाइम में आपको जो है मॉक को टैकल करना नहीं आता, जो है आपका स्कोर इम्प्रूव नहीं होगा। मॉक्स जो है आपके लिए बहुत ज़्यादा इम्प्रूव, स्कोर इम्प्रूव करने वाला एक तरीका है, ठीक है। मॉक्स जो है आपको बहुत ज़्यादा से ज़्यादा लगाना है। पढ़ाई मेरे हिसाब से जो है आपका जो स्टडी शेड्यूल है उसको आप, आप डिवाइड कर लीजिए। मॉक्स पे अभी जिनका प्रिपरेशन हो चुका है, सिलेबस कंप्लीट हो चुका है, मॉक्स पे ज़्यादा फोकस करें और पढ़ाई उस हिसाब से कीजिए, आपका जो स्टडी है उस हिसाब से कीजिए जिस हिसाब से जो है आपका मॉक्स ख़राब हो रहा है। जैसे कि मॉक्स में अगर आपका अभी बायोलॉजी सेक्शन से स्कोर घट रहा है, रीजनिंग सेक्शन से स्कोर घट रहा है, अगर आपका इंग्लिश सेक्शन में स्कोर घट रहा है तो उस सेक्शन को जो है आप प्रिपेयर कीजिए। जिनका भी सिलेबस जो है कंप्लीट हो चुका है उनको जो है अभी बहुत सारे नए किताब नहीं खरीदना है पढ़ने के लिए, सिर्फ मॉक्स के लिए ज़्यादा से ज़्यादा बुक परचेज कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा मॉक्स दीजिए। उस मॉक्स से जो है आपका स्कोर इम्प्रूव होगा। कोई स्टडी बुक आपका स्कोर इम्प्रूव अभी नहीं करवा सकता। और कुछ कैंडिडेट्स ऐसे होंगे जिनका स्कोर अगर चार पाँच मॉक्स में ही 117 अगर बन जाता है, उससे वो लोग जो है बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस हो जाएंगे और फिर से जो है उनका ध्यान मॉक्स पे नहीं रहेगा। मेरा तो मॉक्स बहुत ज़्यादा क्लियर हो चुका है, मॉक्स में इसका मतलब मेरे रिटर्न में जो है स्कोर नहीं घटेगा, मैं अब इंटरव्यू में फोकस करना ठीक रहेगा, वैसा नहीं है। कंसिस्टेंटली अगर आपका स्कोर 110 से जो है 120 तक अगर रहता है अगर 20 से 30 मॉक में लगातार रहता है तभी आप खुद को मानिए कि ये मेरा स्कोर जो है इतना अच्छा जाएगा। अगर किसी एक मॉक में आपका जो है 122 रह रहा है और दूसरे मॉक में जो है आपका 100 रह रहा है, तो आप जो है खुद को मत सोचिए कि मेरा जो रिटर्न का जो है स्कोर वो वहाँ पे भी अच्छा जाएगा। लगातार कंसिस्टेंटली अगर आपका मॉक 110 से लेके 120 में 20 के बीच में अगर रहता है तो गारंटी है कि आपका जो फाइनल जो एग्ज़ाम में आपका जो है रिटर्न एग्ज़ाम बहुत ही अच्छा जाएगा। ठीक है, एक दो मॉक में खुद को कॉन्फिडेंट मत मानिए, खुद को जो है ओवर कॉन्फिडेंट मत मानिए। लगातार बहुत सारे मॉक्स में अगर आपका स्कोर अच्छा रहे तभी खुद को जो है कॉन्फिडेंट मानिए और तब भी आप मॉक ज़्यादा से ज़्यादा देते रहिए। ठीक है, कहीं पे कुछ डाउट रहा हो तो नीचे कमेंट ज़रूर करें, हम उसके ऊपर जो है तो वीडियो लाने की ज़रूर कोशिश करेंगे। अगर नहीं वीडियो ला पाए तो कमेंट सेक्शन में ही आपका डाउट क्लियर करने की कोशिश करेंगे। कभी-कभी ऑफलाइन क्लासेस की वजह से आपका जो कमेंट का रिप्लाई देने में बहुत ज़्यादा देरी होता है, उसके लिए आप बुरा मत मानिए। हम बाद में जो है आपको कमेंट का जो रिव्यू करके उसका जो है रिप्लाई ज़रूर देंगे। और हमारा जो नीचे डिस्क्रिप्शन में TELEGRAM group का लिंक दिया हुआ है, वहाँ पे जाके आप ज्वाइन हो जाइए। वहाँ पे जो है हम बाद में KVS का बहुत सारे स्टडी मटेरियल ऑलरेडी प्रोवाइड करवा चुके हैं और कुछ स्टडी मटेरियल आपको अभी प्रोवाइड करना बाकी है। फ्री में वो सब दिया जाएगा आपको। और कुछ भी डाउट हो तो कमेंट ज़रूर करें। आज के लिए इतना ही फ्रेंड्स। हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you friends.